हेलो दोस्तों, मेरा नाम है प्रतीक और स्वागत है आप सभी का एक और नई वीडियो में। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम देखने वाले हैं कि अगर आप Paytm एप्लीकेशन यूज करते हो और Paytm एप्लीकेशन से आपको कोई भी एक क्यूआर कोड स्कैन करके पेमेंट करना है तो उसमें क्या स्टेप्स इन्वॉल्व है ये सारे बताने वाला हूँ। तो बिना किसी देरी के जल्दी से वीडियो स्टार्ट कर देते हैं। तो Paytm एप्लीकेशन से क्यूआर कोड स्कैन करके पेमेंट करने के लिए सबसे पहले हमें यहाँ पे Paytm एप्लीकेशन ओपन करना होगा। एप्लीकेशन ओपन होते ही कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको आपके मोबाइल स्क्रीन के ऊपर देखने मिल जाएगा। अभी यहाँ पे दो तरीके हैं जिससे आप स्कैन कर सकते हो क्यूआर कोड को। तो एक जो तरीका है वो तो आपको यहाँ पे देखने मिल जाएगा, स्कैन एंड पे का ऑप्शन आपको विजिबल हो जाएगा होम स्क्रीन के ऊपर। और दूसरा बॉटम में आप देख सकते हो यहाँ पे स्कैन एनी क्यूआर का एक ऑप्शन देखने मिल जाएगा। तो ये दो ऑप्शन है, आप इन दोनों में से कोई भी एक ऑप्शन सिलेक्ट करके क्यूआर कोड स्कैन कर सकते हो। तो अभी जो बॉटम में ऑप्शन आपको ब्लू कलर में दिख रहा है वहां पे स्कैन एनी क्यूआर का, उसके ऊपर आपको टैप कर देना है। स्कैन एनी क्यूआर का ऑप्शन सिलेक्ट करते ही हम आ चुके हैं नेक्स्ट पेज के ऊपर और यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ पे स्कैनिंग ऑलरेडी चालू हो चुकी है। तो अभी आपको स्क्रीन के ऊपर ब्लैक दिख रहा होगा, बट यहाँ पे आपको मैं क्यूआर कोड विजिबल करा दूंगा स्क्रीन के ऊपर और अपने मोबाइल से उस क्यूआर कोड को स्कैन करके आपको आगे की प्रोसीजर बता देता हूँ। अभी स्क्रीन के ऊपर आप एक क्यूआर कोड देख सकते हो दोस्तों। अभी अपने फोन से मैं यहाँ पे क्यूआर कोड जो है वो स्कैन कर रहा हूँ। क्यूआर कोड सक्सेसफुली स्कैन होने के बाद हम आ चुके हैं नेक्स्ट पेज के ऊपर और यहाँ पे आप देख सकते हो जिसका क्यूआर कोड मैंने स्कैन कराया था उनका नाम आपको यहाँ पे विजिबल हो जाएगा जिनको मैं पेमेंट ट्रांसफर करने वाला हूँ। अमाउंट का ऑप्शन यहाँ पे देखने मिल जाएगा आपको, जो भी अमाउंट ट्रांसफर करना है वो आप यहाँ पे एंटर कर सकते हो। तीसरा मैसेज आपको यहाँ पे एक एडिशनल मैसेज का एक ऑप्शन मिल जाएगा जिसमें आप कोई भी आपको ट्रांजैक्शन के साथ मैसेज लिखना है तो वो आप यहाँ पे एंटर कर पाओगे। सारी डिटेल्स एंटर होने के बाद आपको सिंपली यहाँ पे पे के ऊपर क्लिक कर देना है। पर उसके पहले आप यहाँ पे चेक कर सकते हो, यहाँ पे आपको अभी कोटक महिंद्रा बैंक का ऑप्शन विजिबल हो रहा होगा, बट अगर मैं उसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे और ऑप्शंस विजिबल हो जाएंगे स्क्रीन के ऊपर। तो अगर मुझे सिलेक्ट करना है कोई दूसरा बैंक जिससे मैं पेमेंट करना चाहता हूँ तो आप देख सकते हो यहाँ पे मुझे और दो ऑप्शन दिखाई दे रहे हैं, Paytm पेमेंट्स बैंक और इंडसइंड बैंक। तो मैं बैंक भी चेंज कर सकता हूँ। मैं चाहता हूँ कि अगर कोटक महिंद्रा बैंक से मेरा अमाउंट ना जाए, मैं चाहता हूँ कि इंडसइंड बैंक से मेरा अमाउंट डेबिट हो, तो यहाँ पे सिंपली मैं इंडसइंड बैंक को सिलेक्ट कर दूंगा। होने के बाद यहाँ पे सिंपली मुझे पे के ऊपर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे पहले अमाउंट एंटर कर देंगे। एग्जाम्पल के लिए हम यहाँ पे थाउजेंड रुपीज ट्रांसफर करेंगे और मैसेज में यहाँ पे हम टेस्ट एंटर कर देंगे। तो सारी डिटेल्स यहाँ पे फिलअप कर दी है मैंने। अभी सिंपली पे थाउजेंड का जो बॉटम में आपको ऑप्शन दिख रहा होगा उसके ऊपर आपको टैप कर देना है। नेक्स्ट पेज पे हम आ चुके हैं और यहाँ पे हमें six digit UPI PIN enter करना है। तो जो भी आपका UPI पिन होगा सिक्स डिजिट वो आपको यहाँ पे एंटर कर देना है और पिन सक्सेसफुली एंटर होने के बाद आपका ट्रांजैक्शन जो है कंप्लीट हो जाएगा। तो यहाँ पे जल्दी से मैं पिन एंटर करके आपको दिखा देता हूँ।
तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो ट्रांजैक्शन जो है वो सक्सेसफुली हो चुका है। यहाँ पे थाउजेंड रुपीज जो है मैंने सक्सेसफुली ट्रांसफर कर दिए हैं और यहाँ पे आपको रेफरेंस नंबर भी दिखाई देगा और आप स्क्रीन के ऊपर देख सकते हो बैंक की ओर से भी मुझे यहाँ पे मैसेज आ चुका है। तो दोस्तों यही सिंपल स्टेप्स है जिन्हें फॉलो करके आप सिंपली Paytm एप्लीकेशन से क्यूआर कोड स्कैन करके पेमेंट कर सकते हो। तो सारी डिटेल्स आपको स्क्रीन के ऊपर देखने मिल जाएगी और आपके अगर कुछ भी सवाल हो, कुछ भी अगर आपको डाउट हो तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हो। तो बस दोस्तों यही था आज की इस वीडियो में। वीडियो अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए इस वीडियो को और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो मैं आप सभी से मिलूंगा अपनी अगली वीडियो में। धन्यवाद।